Samsung M31 में Miss Call Notification Set Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में Miss Call Notification Set कैसे कर सकते हैं और ये चीज़ आप किसी भी सैमसंग के मोबाइल पे कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर दोस्तों आपको चाहिए Miss Call Notifications और आपको ये सेटिंग सेट करना है अपने डिवाइस में भी और आपको रिसीव करना है, तो आप सिंपली दोस्तों इस वीडियो को फॉलो कर सकते हैं। जो सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ सिंपली आप उसको फॉलो कीजिएगा तो आपके डिवाइस में भी एक Miss Call Notification Set हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको लेके जाऊंगा अपने मोबाइल के सेटिंग पर। यह होगा आपका इंटरफेस। स्क्रॉल डाउन करना है, ऐप्स पर जाना है, उसके बाद आपको फाइंड आउट करना है आपका फ़ोन सर्विस, ठीक है। ये सेटिंग दोस्तों आप सिर्फ यही से कर सकते हैं और कई दूसरे जगह से नहीं होगा। तो आपको फ़ोन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है नोटिफिकेशंस पर, मिस कॉल सेलेक्ट कर लेना है। आपको अलर्ट ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले अलर्ट ऑप्शन सेलेक्ट करने से ही दोस्तों आपको अलर्ट मिलेगा मिस कॉल का। उसके बाद शो एस पॉपअप सेट कीजिए, साउंड यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, वाइब्रेशन मोड इनेबल कीजिए, ऐप आइकॉन बेज इनेबल कीजिए, लॉक स्क्रीन सेटिंग आप यहाँ से कीजिए, show content, hide content, don't show notification कर सकते हैं, ignore in do not disturb mode भी आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। यह नोटिफिकेशन अगर आपको डू नॉट डिस्टर्ब मोड पे भी चाहिए तो आप वो भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आपका Miss Call Notification setting set होगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.